क्या आप भी अपनी इंस्टाग्राम अकाउंट को इस तरीके से प्राइवेट करना चाहते हो क्या आपको भी अपना इंस्टाग्राम अकाउंट को 2024 में प्राइवेट करना है तो कैसे करेंगे उसके लिए आपको इस वीडियो को एन तक देखते रहना है हेलो मेरा नाम है फहद और आप सभी का मेरी यूटुब चैनल में स्वागत है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जालेंगे कि इंस्टाग्राम अकाउंट को प्राइवेट कैसे करें तो सबसे पहले हम लोग इंस्टाग्राम के ये वाले पेज़ पर है यानि कि ये वाले अकाउंट को मैंने लॉगिंग किया हुआ है अभी आपको आप लोग देख सकते हो मेरा जो ये वाला अकाउंट है वो प्राइवेट नहीं है यानि कि पॉब्लिक है अभी मैं इस अकाउंट को प्राइवेट करने जा रहा हूँ तो यहाँ पर कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ तो सबसे पहले आपको Instagram के right side corner में आ जाना है उस पर जाने के बाद friends आपको यहाँ पर private वाला option मिल जाता है account privacy वाला उस पर आपको click करना है अब यहाँ जैसे यहाँ पर account private करने जाओगे तो जिसका normal account है उसका यहाँ पर यह option on हो जाएगा और तुरंती अपना Instagram account private हो जाएगा और private होने के बाद उसका account का कोई भी बंदा अगर उसका followers नहीं है तो आपका photos, video, story नहीं देख पाएगा लेकिन अगर आपको ऐसे कुछ दिक्कत आ रही है private account करने जाते हो तब ऐसा लिखा हुआ आ रहा है business accounts cannot be private तो आपको बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है मैं आपको इसका तुरंती solution बता देता हूँ तो सबसे पहले आपको क्या करना है यहाँ से back आ जाना है back आने के बाद आपको यहाँ पर एक option मिल जाता है creator tools and controls वाला उस पर आपको click करना है अभी आपको यहाँ पर एक option मिल जाता है switch account टाइप वाला दोस्तों यहाँ पर अगर आपको switch account टाइप में यह option नहीं मिल रहा है उसके बाद आपको यहाँ पर सेटिंग में आना है सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पर क्रियेटर में आना है क्रियेटर में आपको यहाँ पर स्वीच अकाउंट टाइप का अप्शन मिल जाएगा अभी आपको यहाँ पर स्वीच टू पर्सनल अकाउंट करना है अ आपका जो भी आप उसका परपस ही यहाँ पर पब्लिक प्रोफाल रहता है यानि कि आप कुछ मार्केटिंग करना चाहता है आपका बिजनेस है तो उसके लिए आपको बिजनेस अकाउंट या तो फिर प्रोफेशनल अकाउंट बनाते हो आप इंफ्लूएंसर हो तो यहाँ आपको क्या करना है बैक आने के बाद दो बार आपको 3 Lines पर जाना है अकाउंट में जाना है और प्र अकाउंटद्ध पर क्लिक कर देना है तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो दूसरे अकंट में जाकर उतर और कि मेरा अकाउंट प्राइवेट हुआ है या नहीं तो यहां पर मैं इस वाला अकाउंट को सर्ज कर लेता हूं तो यहां पर आप लोग देख सकते हो मैंने इस वाला अकाउंट को यहां पर सर्ज कर लिया है तो यहाँ पर यह मेरा account आ चुका है और यह मेरा Instagram अगाउंट प्राइवेट हो चुका है अभी यहाँपर मैं follow request भेजुँगा तो यहाँपर आप लोग देख सकते हो मुझे यहाँपर एक request आ जाएगी मैं जब भी इसको confirm करूगा तब यह request यहाँ पर accept हो जाएगी तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मेरी यहाँ पर यह request accept हो चुकिए तो friends आपको वीडियो पसंद आया हो तो please इस वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल का अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजे